अधिकांश अरब लोग इसे अपनी पहचान का एक हिस्सा मानते हैं, लेकिन Reality ये है कि किसी भी कंट्री के लोगों का ड्रेसिंग स्टाइल उस कंट्री की जियोग्राफिकल कंडीशन और क्लाइमेट पर निर्भर करती है। पूरे अरब देश की केवल सेवन परसेंट लैंड ही उपजाऊ योग्य है, लेकिन उस लैंड पर साल के एक विशेष टाइम पीरियड में ही कुछ उगाया जा सकता है, अन्यथा नहीं। इससे आप समझ सकते हैं कि वहां पर पानी की कितनी कमी है। ऐसे स्थानों पर अगर आप समझदारी से नहीं रहते हैं तो तेज गर्मी और डिहाइड्रेशन से आपकी हालत बुरी तरह से खराब हो सकती है। और समझदारी इसी में है कि किसी भी देश के रेजिडेंट्स उस कंट्री की क्लाइमेट और जियोग्राफिकल कंडीशन के अकॉर्डिंग ही अपने क्लोथ्स का सिलेक्शन करें। गर्मी के दिनों में यहाँ का टेम्परेचर 43 डिग्री से भी ऊपर चला जाता है और ऐसे माहौल में खुद को हीट स्ट्रोक, सनबर्न और डिहाइड्रेशन जैसी भयानक समस्याओं से बचाने के लिए व्हाइट क्लोथ्स का चुनाव एक समझदारी के तौर पर किया गया था और आज यह इस कल्चर का हिस्सा बन गया है। व्हाइट क्लोथ्स सनलाइट की अधिकतर हीट को रिफ्लेक्ट कर देते हैं और बहुत कम हीट को एब्जॉर्ब करते हैं और हमारे शरीर को ठंडा रखते हैं। एक सफ़ेद वस्तु सफ़ेद होती है क्योंकि ये व्हाइट लाइट को रिफ्लेक्ट करती है और व्हाइट लाइट सभी विजिबल सेवन कलर्स का मिक्सचर है। इसका मतलब है कि एक सफ़ेद शर्ट या पैंट अधिकांश हीट को रिफ्लेक्ट करेंगे और गर्म नहीं होगी। और तो और व्हाइट कलर प्योरिटी, सिंप्लिसिटी और क्लीनलीनेस के थॉट्स प्रोड्यूस करता है। ढीले सफेद रंग के कपड़े अरब पुरुषों को अपने शरीर को कूल रखने में मदद करता है और साथ ही देश में इस्लामी धार्मिक मान्यताओं को साथ लेकर चलने के लिए इसे डिजाइन किया गया था।